जगत में प्रतेइक वेक्ति को किसी ना किसी प्रकार की निर्बलता अवश्य होती है जैसे कोई बहुत तेजी से दौर नहीं पाता तो कोई अधिक भार नहीं उठा पाता कोई आसाध्धे रोग से पीड़ित रहता है तो कोई बड़े हुए पाठों को स्मरण में नहीं रख पाता है ऐसे अनेक उधारन और भी है कि आप किसी ऐसे वेक्ति को जानते हैं जिसे सब कुछ प्राप्त हो और हम जीवन की उस एक निर्बलता को जीवन का केंद्र मान कर ज निर्बलता मनुश्ची को जन्स इत्वा संजोक से प्राप्त होती कि इंतों इस निर्बलता को मनुश्ची का मनnosमा अपनी मर्यादा बना लेता है कि किन्तों कुछ फक्टी ऐसे भी होते हैं जो अपने पुरुशार्थ और श्रम से उस निर्बलता को पराजद कर देते हैं कि या भेद है उनमें और अन्ने लोगों में यह आपने कभी विचार किया है सरल साउतर है इसका गड़िय। लियर बहुता से पराजद नहीं होता जो पुरुशार्थ करने का साहस रखता है रुदै में वो निर्बलता को पार कर जाता है और फाट निर्बलता अवश्य इश्वर देता है किन्तु मर्यादा मर्यादा मनुष्य का मन ही निर्मित करता है तो एम विचार कीजे भविश्य का दूसरा नाम है संघर्ष रुदे में आज एक्षा होती है और यदी पूर्ण नहीं हो पाती तो रुदे भविश्य की उजना बनाता है भविश्य में एक्षा पूर्ण होगी ऐसी कलपना करता रहता है किन्तो जीवन जीवन ना तो भविश्य में है ना अतीत में जीवन तो इस शण का नाम है अधात इस शण का अनुभव ही जीवन का अनुभव पर हम ये जानते हुए भी इतना सा सक्ते समझ नहीं पाते या तो हम बीते हुए समय के स्मरणों को घेर कर बैठे रहते या फिर आने वाले समय के लिए हम यूजनाय बनाते रहते हैं और जीवन जीवन बीत जाता है एक सत्य यदि हम भिदे में उतार लें कि ना हम भविश्य देख सकते हैं ना ही भविश्य निर्मित कर सकते हैं हम तो केवल धैरे और साहस के साथ भविश्य को आलिंगन दे सकते हैं, स्वागत कर सकते हैं भविश्य का, तो क्या जीवन का हर पल जीवन से नहीं भर जाएगा, स्वयम दिचार कीजिए ज्यान प्राप्ती सदा ही समर्पन से हूती है, ये हम सब जानते हैं, किन्तु समर्पन का वास्तविक महत्व क्या है? क्या हमने कभी विचार किया? मनुष्य का मन सदा ही ज्यान प्राप्ती में विभिन बाधाओं को उत्पन करता है, कभी किसी अन्य विद्यार्थी से इर्शा हो जाती है, कभी पढ़ाय होए पाठों पर संदेह जनता है, और कभी गुरु द्वारा दिया गया दंड मन को अहमकार से भर देता है, नहीं, क क्या ऐसा नहीं होता, न जाने कैसे कैसे विचार मन को भटकाते हैं, और मन की इसी अयोग्य स्थिती के कारण हम ज्यान प्राप्त नहीं कर पाते, मन की योग्य स्थिती केवल समर्पंड से निर्मित होती है, समर्पंड मनुष्य के अहंकार का नाश करता है, इर्शा, और मन को एकाग्र करता है वास्तव में इश्वर की स्रिष्टी में ना ग्यान की मर्यादा है ना ग्यानियों की गुरु दत्ता त्रे ने तो गाय और श्वान से भी ग्यान प्राप्त कर लिया था अखात विशे ब्रह्म ज्ञानका हो या जीवन के ज्ञानका या गुरुकुल में प्राप्त होने वाले ज्ञानका उसकी प्राप्ती के लिए गुरु से अधिक महत्व है उस गुरु के प्रती हमारा समर्पान क्या ये सत्य नहीं? तर रसी ब्सवान जीवन में इसा ख्षण अवश्य आता है जब सारे स्वप्त सारी आशायें सारे द्रिश्ट वस्त हो जाते हैं जीवन के सारे आयोजन ही विखर जाते हैं एक और धर्म होता है और दूसरी और तुख किसी को धर्म संकट नहीं जब धर्म का वहन ही तंकत दो, और धर्म का त्याग ही तुक दो बिचार कीजी, कभी किसी इस वजन के विरोध सत्य बोलने का अफसर प्राप्त हो जाता है कभी ठीक धर्यद्रता के समय सरलता से छोरी करने का मार्प्राप्त हो जाता है कभी किसी शक्ती शाली राजनेता या राजा के करमचारी का अधर्म प्रकट हो जाता है सबके जीवन में ऐसी घटना बनती ही रहती है अधिकतर लोग ऐसे किसी कटर को धर्म संकट के रूप में जान ही नहीं पाते हैं हमें किसी प्रकार के संघर्ष का अनुभव ही नहीं होता सहज़ता से सुख की और खिचे चले जाते हैं जैसे मक्षी गुड़ की और खिची चली जाती वास्तव में घर्म संग्षट ताक्ट इश्वर के निकट जाने का संड होता है कि यदि हम तंघर्षों से भैवीतना सुख की और आकर्शितना अपने धर्म पर रिड़ रहें तो इश्वर का साक्षादकार दूर नहीं पवन से युद करने वाला पत्ता यदि पेड़ से गिरता है तो भी आकाश की और उस्ता है पवन से दुखने वाली हाँ वही भूमी पर रह जाती है अर्फाद भर्म संकट से यदि हम संकट को ही टाल दूर तो दुख तो मिलता है जीवन बढ़ता है किन्तू क्या तरित्र नहीं ठूपता क्या आत्मा धरिद्र नहीं हो जाती क्या इस वर्षते अंतर नहीं हो जाता है हुआ है हुआ यहे हैं हुआ है है हम जार स्वूर निंप तो दोडिखती है जब निकट आते हैं तो एक दूसरे के लिए सीमाप और ऊज़िए निर्मित करने का अंप्रेत में अवश्य करते हैं हम यदि सारे संभंधों पर विचार करें तो देखें कि इन सारे संबंधों का अधार यहीं सीमाएं हैं जो हम दूसरों के लिए निर्मित करते हैं और यदि अन्जाने में भी कोई अन्य विक्ति इन सीमाव को तोड़ता है तो इसी क्षण हमारा हिरिदेख प्रोज से भर जाता है कि इन सीमाओं का वास्तविक रूप क्या है क्या हमने कभी विचार किया है सीमाओं के द्वारा हम दूसरे व्यक्ति को निर्णे करने की अनुमती नहीं दे अपना निर्णे उस व्यक्ति पर खोपते अर्थात किसी की स्वतंत्रता का अस्विकार करते हैं और जब स्वतंत्रता का अफ्विकार किया जाता है तो उसका रिदेख दुखते भर जाता है और जब वो सीमाव को तोड़ता है तो हमारा रिदेख रोजते भर जाता है क्या इसा नहीं होता पर यदि एक दूसरे की स्वतंत्रता का सम्मान किया जाए तो किसी मर्यादाओं या सीमाओं की आविशक्ता ही नहीं होती अर फास जिस प्रकार श्विकार किसी संबंध का दे है क्या वैसे ही स्वतंत्रता किसी संबंध की आत्मान है स्वयम विचार की सबके जीवन में ऐसा प्रसंग अवश्चे आता है कि सत्य कहने का निश्चे होता है रिवे में किन्तु मुख से सत्य निकल नहीं पाता कोई भए मन को घेर लेता किसी घटना अथ्वा प्रसंग के बारे में बात करना या फिर स्वयम से कोई भूल हो जाए उसके बारे में कुछ बोलना क्या ये सत्य है नहीं ये तो केवल तत्य है अर्थात जैसा हुआता वैसा केवल बोल देना समाने सी बात किन्तु कभी कभी उस तत्य को बोलते हुए भी भए लगता है कदाचित किसी दूसरे की भावनाओं का विचार आता है मद्ध दूसरे को दुख होगा ये भए भी शब्दों को रोकता है तो ये सत्य क्या है क्या हमने कभी विचार किया है जब भए रहते हुए भी कोई तत्य बोलता है तो वो सत्य कहलाता है वास्तव में सत्य कुछ और नहीं केवल निर्भयता का दूसरा नाम है और निर्भय होने का कोई समय नहीं होता क्योंकि निर्भयता आत्मा का स्वभाव है अर्थात क्या प्रते एक्षण सत्य बोलने का अक्षण नहीं होता स्वयम विचार कीजिए शेश्च चता का क्या अर्थ है शेश्च चता का अर्थ है दूसरों से अधिक ज्यान प्राप्त करना अर्थात मुल्य इस बात का नहीं कि स्वयम कितना ज्यान प्राप्त किया मुल्य इस बात का है कि प्राप्त किया हुआ अन्ने लोगों से कितना अधिक है अर्थात शेश्च चता की एक्षा ज्यान प्राप्ती को भी एक स्पर्धा बना देती है और स्पर्धा में वजय अंतिम कभ होती है कुछ समय के लिए तो श्रेष्ट बना जा सकता है किन्तु सदा के लिए कोई श्रेष्ट नहीं रह पाता फिर वही असंतोश, तीडा और संघर्ष जन्म लेता है किन्तु स्ट्रेष्ट बनने के बदले यदि उत्तम बनने का प्रेत्न करें तो क्या होगा? उत्तम का अर्थ है कि जितना प्राप्ट करने योग्य है वो सब प्राप्ट करना किसी से अधिक पाने की इक्षा से नहीं मात्र आत्मा की त्रिप्ती हेतु कुछ प्राप्त करना उत्तम के मार्क पर किसी अन्य सिस्परधा नहीं होती स्वयम अपने आप सिस्परधा होती है अर्थात उत्तम बनने का प्रेत्न करने वाले को देर अबेर सारा ज्यान प्राप्त हो जाता है बिना प्रेत्न के ही वो श्रेष्ट बन जाता है किन्तु जो श्रेष्ट बनने का प्रेत्न करता है वो श्रेष्ट बने या ना बने उत्तम कभी नहीं बन पाता जखनों और पूर्व अभासों के अधार पर हम भविष्चे के सुख दुख की कलपना करते हैं हम भविष्चे के दुख का कारण धूर करने के लिए हम आज योजना बनाते हैं किन्तु कल के संकट को आज निर्मूर करने से हमें लाप मिलता है या आनी पहुचती है ये प्रश्ट हम कभी नहीं करते हैं सकते तो ये है कि संकट और उसका निवारन ताथ दंते व्यक्ति के लिए भी और प्रिष्टि के लिए भी नहीं आप अपने भूत्काल का स्वरण कीजें इती हास को देखें आप तुरंथ ही ये जान पाएंगे कि जब जब संकट आता है तब तब उसका निवारन करने वारी शक्ति भी जन लेती यहीं तो जगत का चलन है वस्तत संकट ही शक्ति के जन का कारण है प्रतेक वेक्ति जब संकट से निकलता है तो एक पद आगे बढ़ा होता है अधिक चमकता है आत्म विश्वास्ति अधिक भरा होता है ना केवल अपने लिए अब तु विश्व के लिए भी कि तक शंकट का जन में है एक अफ्सतर का चब्रतた अपने आपको बदलने का अ अपने विचारों को उचाई पर करने का अपने आत्मा को बलवान और ज्ञान tavalla बनाने का कि जो यह कर पाता है उसे कोई संकट नहीं होता किन्तु जो यह नहीं कर पाता वो तो स्वय में तंकट है विश्व के लिए विचार कीजिए कभी कभी कोई घटना मनुष्य के जीवन की सारी योजनाओं को तोड़ देती और मनुष्य उस आघात को अपने जीवन का केंद्र मान लेता पर क्या भविश्य मनुष्य की योजनाओं के आधार पर नर्मित होते हैं नहीं जिस प्रकार किसी उचे परवत पर स्थर्व प्रथम चड़ने वाला उस परवत की तलाई में बैठकर जो योजना बनाता है क्या वही योजना उसे उस परवत की चोटी तक पहुंचाती है और नहीं वास्तव नें वो जैसे जैसे ऊपर चड़ता है वैसे उसे नहीं नहीं चुनौतियां नहीं बीदम बनाए नहीं अव्रोध मिलते व सते पतं पर वो अपने अगले पत का निड़ने करता ह। जते इक पद पर उसे अपनी योजनाव को बदलना पड़ता है, कहीं पुरानी योजना उसे खाई में ना ठखेल दे, वो परवत को अपने योग्ये नहीं बना पाता, जेवल स्वैम को परवत के योग्ये बना सकता है, क्या जीवन के साथ भी ऐसा ही नहीं, जब मनुष्य जीवन में किसी एक चुनौती को एक अव्रोथ को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है अपने जीवन की गति को ही रोग लेता है तो वो अपने जीवन में सफल नहीं बन पाता और ना ही सुख और श्चान्ती प्राप कर पाता अर्थार जीवन को अपने योग्य बनाने के बदले स्वैम अपने को जीवन के योग्य बनाना ही तफलता और सुक्ता एक मात्र मार्ग नहीं स्वैम विचार कीजे जीवन का हर ख्षण निर्णे का ख्षण होता है प्रतेक पद पर दूसरे पद के विशे में कोई निर्णे करना ही पड़ता है और निर्णे निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निर्णे भविश्य में सुख अथवा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए भी आने वाली पीडियों के लिए भी जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है अनिश्चय से भर जाता है निड़ने का वोक्षण युद बन जाता है और मन बन जाता है युद भूमी अधिक्तर निड़ने हम दुविधा का उपाय करने के लिए ने केवल मन को चांद करने के लिए लेते हैं पर क्या कोई दौड़ते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद्ध से जूचता हुआ मन कोई योग्य निर्ने ले पाएगा वास्तव में शांत मन से जब कोई निर्ने करता है तो अपने लिए सुखद भविश्य बनाता है किन्तु अपने मन को शांत करने के लिए जब कोई निर्ने करता है तो वो विक्ति भविश्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता है स्वयम विचार कीजिएगा जीवन ने आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब वो सब गुणों को त्यार कर दुरगुणों को अपनाता है बस्ता मनुष्य के जीवन में दुर्जंता जन ही तब लेती है जब उसके अंतर में आत्म विश्वास नहीं होता आत्म विश्वास ही अच्छाई को धारन करता है यह आत्म विश्वास है क्या जब मनुष्य ये मानता है कि जीवन का संघर्ष उसे दुर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता वो संघर्ष के पार जाने के बदले संघर्ष से छूटने के उपाय ढूनने लगता किन्तु जब वो ये समझता है कि ये संघर्ष उसे अधिक शक्ती शाली बनाते हैं ठीक जैसे व्यायाम करने से देह की शक्ती बढ़ती तो प्रतेएक संघर्ष के साथ उसका उस्ताह बढ़ता है अर्थात आत्वों विश्वास और कुछ भी नहीं मन की स्थिती जीवन को देखने का दृष्टी कोण मात रह और जीवन का दृष्टी कोण तो मनुष्य के अपने वश्वे होता है स्वयम विचार कीजे पिता सदा ही अपने संघर्ष की सुक्त की कामना करते उनके भविश्य की चिंता करते रहते इसी कारण वर्ष्ट सदा ही अपने संतानों के भविश्य का मार्ग स्वयम निश्चित करने का प्रेच्न करते रहते जिस मार्ग पर पिता स्वयम चला है जिस मार्ग के कंकर पत्थर को स्वयम देखा है मार्ग की छाया मार्ग की धूप को स्वयम जाना है उसी मार्क पर उसका फुत्र भी चले यही इक्षा रहती है हर पिता के निसन दे उत्तम भावना है यह किन्तु तीन प्रश्णों के उपर विचार करना हम भूली जाते कौन से प्रश्ण प्रधम प्रश्ण क्या समय के साथ प्रतेक मार्क बदल नहीं जाते क्या समय सदा ही नई चुनोतियों को लेकर नहीं आता तो फिर बीते हुए समय के अनुभव नई पीडी को किस प्रकार लाब दे सकते हैं दूसरा प्रश्ट, क्या प्रतेक संतान अपने माता-पिता की छवी होता है? हाँ, संतानों को संसकार तो अवश्य माता-पिता देते हैं, कि तू हीतर की शंता, हीतर की शंता तो इश्वर देते हैं. तो जिस मार्क पर पिता को सफलता मिली है विश्वास है कि उसी मार्क पर उसकी संतानों को भी सफलता और सुख प्राप्थ होगा तीसरा प्रश्ट क्या जीवन के संघर्ष और चुनोतियां लापकारी नहीं होती क्या प्रते एक नया प्रश्ट एक नय उत्तर का द्वार नहीं खोलता तो फिर संतानों को नय नय प्रश्टनों संघर्षों और चुनोतियों से दूर रखना ये उनके लिए लाप करना कहलाएगा या आनी पहुँचाना अधार जिस प्रकार संतान के भविष्य का निर्मान करने के बदले उसके चरित्र का निर्मान करना श्रेश्ट है वैसे ही संतानों के जीवन का मार्ग निश्चित करने के बदले उन्हें नई संघश्चों के साथ जूजने के लिए मनों बल वज्ञान देना अधिक लाबदायक नहीं होगा तो एम विचार कीजे मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता क्या होती है? सूची, धन, प्रेम, अहंकार मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों न हो, कितने भी प्रबल क्यों न हो परन्तु उसके रहस से उसके नाश की चाभी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है, शक्तिशाली रहना है, समर्थ रहना है तो अपने रहस्य को किसी को भी ना बताए, ना मित्र को और ना ही शत्रू को, चुकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए, ऐसा कहना संभव नहीं, विभीशन को रावड के अमरित कुंड का ग्यात था, इसलिए प्रभुश्री राम रावड का वद करने में सभल हो सके इसलिए उचित यही है, कि आप अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखें मनुश्य जीवन की परिक्षा में सफल होने के लिए क्या नहीं करता है, वो परिश्रम करता है, दौड़ भाग करता है और ये सब करने के पश्चाद भी जब उसका काम नहीं बनता, तो वो नकल करता है, है ना? तनिक लोटी अपने बच्पन में, स्मरन कीजिए अपने बच्पन की स्मृतियों का क्या स्मरन हुआ? विध्याले में जब आप परिक्षा देने जाते थे, तो क्या होता था? आप ना से, परंटु कोई न कोई सफलता पाने के लिए नकल करता ही था, और उतीन भी हो जाता था, है ना? परंतु जीवन की परिक्षा ऐसी नहीं होती, नकल करने वाला सफल नहीं होता कारण विद्याले में सब के प्रशनपत्र एक होते थे परंतु जीवन के प्रशनपत्र और उनकी कटनाई सब के लिए भिन्न होती तो निश्चित रूप से उनके उत्तर भी भिन्ध होंगे ना इसलिए यदि आपको जीवन में सफलता पानी है तो नकल ना कीजिए स्वयम के प्रश्णों का उत्तर स्वयम ढूंडिए और सफलता आपकी ही होगी मनुश्य का जीवन, हार और जीत विजय और पराजय, सफलता और असफलता के मध्य जूलता रहता है आपके साथ भी ऐसा होता होगा, है ना जब आप सफल होते हैं, किसी चुनौती पर विजय पाते हैं तो मन प्रसन्नता से आनंद के उपवन में जूमने लगता है और जब आप असफल होते हैं, तब मन, दुख और पीड़ा के सागर में डूबने लगता है परन्तु वास्तव में सफलता और असफलता है क्या? तनिक ध्यान से सोचिए, ये केवल हमारी मनुस्थिती मात्र है हमारी पराजय तब नहीं होती जब हमारा शत्रू विजई पराप्त कर लें हमारी पराजय तब होती है जब हम पराजय स्विकार कर लें हम असफल तब नहीं होते हैं जब हम लक्ष न पासके हम असफल तब होते हैं जब हम प्रयास करना बंद कर दें इसलिए प्रयास करते रहे और हार ना माने चुकि जिस दिन आप हार स्विकारना बंद कर देंगे जीत आपके चरणों में होगी आप सबने बर्गत के व्रिक्ष को तो देखा ही होगा क्या आपको ग्यात है बर्गत के व्रिक्ष के बीज का आकार राई से भी छोटा होता है परंतु बर्गत का व्रिक्ष संसार के महाकाय व्रिक्षों में जाना जाता है जब उसका जर्म होता है, तब उसमें वो जटाये, वो शाखाये नहीं होती परम्तु जैसे जैसे उसका विस्तार होता है, जैसे जैसे वो अधिक शाखाओं का भार उठाता है अधिक पत्तियों का सिर्जन करता है वैसे वैसे उसकी शाखाए जटाए बनकर जड़ तक पहुँचती है और इस व्रिक्ष को सहारा देती है ये जीवन का बहुत महत्वपूर्ण पत है बिना लोब लालच शुबकार रिकर अन्य लोगों की सहायता करें धीरे धीरे आपने जिनकी सहायता की वो आपके सहायक बनते जाएंगे आपकी जड़ों को और बलशाली बनाएंगे आयू, मान और आकार बढ़ाएंगे सह जीवन, सहायता और निश्काम कर्म आपको मृत्यू के पस्चात भी मरने नहीं देगा आपको अमर रखेगा हमारा शरीर प्रकृती का एक महान अविश्कार है इससे जटिल संग्रचना संसार में और कोई नहीं हमारा शरीर जितना जटिल है यदि इसे ठीक से जाना जाए तो इससे अधिक सरल ग्यान देने वाला और कोई नहीं हमारे शरीर में पंच इंद्रिया होती है जो हमें भाव, गुण और वस्तुओं का बोध कराती है हमारे पास आखें, नाख, स्पर्ष के लिए त्वचा है कान है और जीवा है सब का भिन्भिन्न कार है आखों से देखना, कानों से सुनना, नतनों से स्वास लेना स्वचा से स्पर्ष करना, और जीवा से स्वाद लेना परंतु क्या आपने कभी सोचा कि प्रकृति के लिए ये पूरा शरीर दी परंतु जीवा केवल एक दी ऐसा क्यों चुकि प्रकृति चाहती है कि हम देखे अधिक सुने अधिक और ग्यान अधिक अर्जित करें बोले कम चुकि अधिक वाचाल नाश को निमंत्रण दीता है स्मरन रखियेगा एस सदा यही कहते आए कि यदि आगे बढ़ना है तो अपनों का साथ दो सत्त कहते हैं अपनों का साथ देना ही चाहिए परंतु साथ देने से पूर्व ये अवश्य पहचान देना चाहिए कि अपने है कौन क्या अपने वही होते हैं जिनके साथ हमारा रच संबंध होता है या अपने मित्र, अपने वो होते हैं, जो हमें सदकार के लिए प्रेदित करें, हमें आगे बढ़ाएं हमारा साथ दें, और वो जिनका साथ देने से समाज का नाश्य, धर्म की हानि, वो सगे होकर के भी सगे नहीं होते हैं। इसलिए जब अपनों की परिभाशा का चुनाव करें, तो उन्हें अपना माने जो आपका साथ दें, उन्हें नहीं, जो हमें अध्यान के मार्ग पर ले जाएं। आप जिनसे प्रेम करते हैं, सदा उनके समीप रहना चाहते हैं, नहीं चाहते कि कभी अपनों से दूर होना पड़े, बिछड़ना पड़े, परन्तू एक समय के पश्चार अपनों से दूर हो जाना, उन्नती के लिए अवश्चक है। आप माता पिता हैं, यदि आप अपनी संतान के जीवन के हर पक पर उनका मार्ग दर्शन करते रहेंगे, तो आपकी संतान स्वैम मार्ग चुनना कैसे सीखेगी? इसलिए एक समय के पश्चार अपनों से बनाई गई दूरी सदा लाब दायक रहती है। आज मैं आप सबको एक कथा सुनाता हूँ। एक दिन प्राता एक व्यापारी अपने घर से निकला। घर से निकलते ही एक बिल्ली ने उस व्यापारी का मार्ग काड़ दिया। व्यापारी घबरा गया, वो फिर से घर लट गया और शुब घड़ी की प्रतीक्षा करने लगा। और जब वो पुना अपने घर से निकला, तब वो वाहन जा चुका था जिससे राजा तक पहुँचकर उसे भेट दे नी थे। राजा को भेट नहीं मिली, राजा क्रोधित हो गए। राजा ने उस व्यापारी का व्यापार बंद करवा दिया। इस कारण व्यापारी क्रोधित होकर घर पर अपनी पत्नी से लड़ बैठा। पत्नी अपने बच्चों समेत मैं के वापस चली गई। और उस व्यापारी की जीवन में यदी कुछ रह गया था तो केवल अंधकार। और इन सब का कारण वो उस बिल्ली को मानता रहा जिसने उसका मार्ग काटा था। ऐसा ही एक दूसरा व्यापारी राजा को भेट देने निकला। और उस व्यापारी का मार्ग भी एक बिल्ली ने काट दिया। वो व्यापारी तनिक घबराया परंतु उसने आगे बढ़ना अधिक उचित समझा। राजा तक वो समय पर पहुँचा। उसने राजा को भेट दी। राजा प्रसन्न होय। और राजा ने व्यापारी को अपना व्यापार बढ़ाने की अनुमती दी। स्वण आभूशन दी। जब व्यापारी घर पर पहुचा तो पतनी को आभूशन और अपने बच्चों को देने के लिए वस्त्र थे उसके पास। हर और प्रसन्नता थी। समझ रहे हैं ना। दोनों के साथ एक ही प्रकार की खटना हुई। परंतु दोनों की प्रतिक्रिया भिन थी। ऐसा ही हमारा जीवन भी है। हमारे जीवन में प्रारब्द का अपना स्थान है। परंतु उससे कई अधिक महत्वपून। हमारी प्रतिक्रिया हमारे सोच का प्रभाव है। चुकि यही हमारे जीवन को आकार देते हैं, इसलिए अपनी सोच को सकारात्मक रखिए, आपका जीवन सदैव आनंद मेरा है। हम आशा करते हैं कि कदाचित एक दिन में 24 के स्थान पर 26 घंटे होते, तो अराम करने के लिए हमें और अधिक समय मिल जाता। इसका एक छोटा सा रहस्य है, वो वो कारे चुनते हैं जो उन्हें प्रिये, जिसे करने में उन्हें आनंद आता है। उन्हें लगता ही नहीं कि वो कार कर रहे हैं, उन्हें लगता है कि वो प्रतीपल आनंद मना रहे हैं। और जब आप आनंद मनाते हैं, तो ठकान कैसे हैं। इसलिए यदि आप जीवन में कोई भी कार करें, तो वो आपके मन को भाना चाहिए। या जो कारे आप कर रहे हैं, उसे अपने मन को भा देने दो। सफलता आपको मिलेगी। कभी सोचा है, हमारा जीवन भी उस रेत की घड़ी की भाती है। जो रेत नीचे गिर चुकी है, वो हमारा अतीत है। जो अब भी उपर है, वो हमारा आने वाला भविश्य है। और वर्तमान, ये संकुचित स्थल है। जहां से धीरे धीरे करके रेत गिर रही है। अर्थाद, हमारे पास जीने के लिए यही एक शन है। उसका उपयोग कैसे करना है, ये हम पर निर्भर करता है। जो बीट गया, उसका दुख मनाना है। या जो भविश्य में होने वाला है, उसकी प्रतीक्षा में क्रोद करना है। सब कुछ करने के लिए यही एक शन है। प्रसन रहना है, तो उसके लिए भी यही एक पल है। प्रतीक्षा करते रहोगे, तो ये पल भी भूत काल में बदल जाएगा। इसलिए आनंद के लिए, परोकार के लिए प्रतीक्षा ना कीजी। आपके पास जो पल है, उनका भरपूर सदुपयोग कीजी। चुकि इस घड़ी को पलट कर, आप फिर से समय अविश्य गिन सकते हैं। परन्तु अपना बीता हुआ समय, आप बाबस नहीं लोटा पाएंगे। मनश्य भी बड़ा विचित्र प्राणी है। अपनों से नीचे के अस्तर के लोगों को, वो हे दृष्टी से देखता है। उनका उपहास उडाता है। उनसे बार-बार कहता है कि तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। तुम भविश्य में कुछ नहीं कर पाओगे। जब मनुष्य के पास धन, संपत्ति, मान होता है, तो वो दूसरों का आदर नहीं करता। परन्तु वो एक बात भूल जाता है, कि उससे भी अधिक शक्तिशाली कोई अस्तित्व में है। और वो है समय, काल, काल अपना चक्र कब बदलेगा, ये कोई नहीं जानता। समय अपनी करवट कब लेगा, ये कोई नहीं जानता। कोईला भी समय के साथ-साथ हीरे में परिवर्थित हो जाता है। इसलिए जीवन में कभी भी किसी का भी उपहास नहीं उडाना चाहिए। गर्व, अभिमान और अहंका ये तीनों सुनने में एक जैसे लगते हैं। परन्तु तीनों का अर्थ भिन्न होता है और परिणाम भी। तीनों का आरंब प्रेम से होता है। स्वयम से प्रेम, परिश्रम हमारे मन में गर्व को जन्द देता है। और सफलता अभिमान जगाती है। यहां तक ठीक है। परन्तु जब ये भावना अहंकार बन जाती है, तब वो समस्या बन जाती है। चुकि सबसे बुरा अन अहंकारी का ही होता है। परन्तु मनुश्य के लिए पहली यही है, कि पहचाना कैसे जाए। यह अहंकार जग गया है। और उसका दमन अवश्यक है। इसका उत्तर मैं नहीं। आपका मन देगा। जब तक आप स्वयम से प्रसन है। जब तक आप सबसे उचा उठने का प्रयास कर रहे हैं। तब तक ठीक है। परन्तु जब आपके मन में दूसरों को नीचा समझने का भाव आ जाए। तो सावधान हो जाईए। चुकि यही अहंकार है। जो वास्तव में आपको हीन कर रहा है। आज मैं आप सब को एक कहानी सुनाता हूँ। एक दिन गोकुल में दो व्यपारी आए। एक व्यपारी शहद का था। बड़ा मीठा शहद था उसका। परन्तु वो गोकुल में टिक नहीं पाया। उसके व्यपार ने घाटा खाया। और शीग्र ही वो गोकुल छोड़कर चला गया। और दूसरा व्यपारी मिर्च का था। पहले दिन वो एक पोटली लाया। और दूसरे ही दिन वो पूरी बैल गाड़ी भर कर लाया। और धीरे धीरे पूरी मतुरा में उसकी धाक चम गया। मुझे बड़ा आश्चरे हुआ। तो मैंने बाबा से पूछा कि ऐसा क्यों। कि एक मीठे शहद का व्यपारी कंगाल हो गया। और एक मिर्च का व्यपारी धीरे धीरे नगर सेथ बन गया। बाबा मुस्कुराए। और उन्होंने कहा कि मीठी बोली बोलने वाले की तीखी मिर्च भी बिख जाती है। और जो कड़वी बोली बोलता है। उसका मीठा शहद भी नहीं बिखता। वह। कितने उत्तम विचार है उनके। और उचित ही है। मनुष्य अपने जीवन में। सदैव अपने वचनों से उठता है। और अपने वचनों से ही गिरता है। इसलिए अपने जीवन में सदैव मीठी बूली बूलने का प्रयास कीजिए। आपका जीवन सरल हो जाएगा। मनुष्य की सबसे बड़ी दुरबलता क्या होती है। मनुष्य की सबसे बड़ी दुरबलता होती है उसके रहस से। चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों ना हो परन्तु उसके रहस से उसके नाश की चाभी होती है। इसलिए यदि प्रबल रहना है शक्तिशाली रहना है समर्थ रहना है तो अपने रहस्य को किसी को भी ना बताए। ना मित्र को और ना ही शत्रू को चुकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए ऐसा कहना संभव नहीं विभीशन को रावड के अमरित कुंड का ग्यात था इसलिए प्रभुश्री राम रावड का बद करने में सभल हो सके इसलिए उचित यही है कि आप अपने रहस्य को स स्वयम तक ही सीमित रखें युवा अवस्था भी हमारे जीवन का कितना सुन्दर काल होता है ना पाहू में बल मन में कुछ बढ़ा कर जाने की चाह आखों में भविश्य के सुन्दर और पोमल सपने और इसी अवस्था में मनश्य के भीतर पनपता है प्रेम किसी को देख कर उस पर मन मोहित हो जाता है और फिर मनुष्य अपना सब कुछ उस पर निवचावर कर देना चाहता है फिर प्रेम की परिनिती होती है विवाह में क्यूं सबको अपने खटे मीठे संस्मरण स्मरण हो आए ना परंतु यही से अधिकतर माता पिता और संतान के मद्द विचारों का विरोध प्रारंब हो जाता है संतान को लगता है कि उसका चुना जीवन साथी ही उसके लिए उप्युक्त है और माता पिता को लगता है कि संतान अंजाने में भूल कर रही है संतान का तर्क होता है कि उसे विवा किस्से करना है ये उसका अधिकार है और माता पिता का तर्क ये होता है कि अब भी जीवन साती चुनने की समझ संतान में है ही नहीं तो इस अवरोध को काटा कैसे जाए उचित निर्ना कैसे लिया जाए इसका एक ही मार गान अपने उत्तटदाईट्व का भान और अपनों से बड़ों की माप दंडो का भान विवा करने से पूर्व ये जानने न आवश्यक है की विवा केवल अपने प्रेम को पाने का मार नहीं है अपितु विवा से जीवन का एक नया द्वार भी खुलता है और हर नय जीवन के साथ नय उत्तरदाइत भी होते हैं और यदि इन उत्तरदाइत को को समझ कर निर्णे लिया जाए तो विश्वास कीजिए आपका दमपत्य जीवन आनन से भरा रहेगा और आपको कभी ये पस्तावा नहीं होगा कि आपने कोई अनुचितन नहीं लिया जब सागर का जल वाश्प बनकर उड़ता है तब वो हमें दिखाए नहीं देता मेग उस जल को अपने भीतर छिपा लेते हैं लंबी यात्रा करते हैं प्रयास करते हैं कि वो जल सदा उनके भीतर छिपा रहे परन्तु जब वायू का वेग उन्हें उड़ा कर किसी परवत से ले जाकर के टकरा देता है तब उन मेगों को बरसना ही पड़ता है चुकि यही नियती है यही प्रकृती है चुकि जल को सागर में जाकर मिलना ही है फीक ऐसा ही हमारे साथ भी होता है हम सत्य को अपने मन के मेगों में चाहे जितना छिपाने का प्रयास कर ले परन्तु समय की आंधी उसे वास्तविक्ता के परवत से ले जाकर के टकरा कर हमारे समक्ष ले ही आती है जिस भय के कारण आप सत्य को सामने नहीं लेकर आना चाहें एक दिन बही भय हमारे समक्ष आकर खड़ा हो जाता है और फिर हम लाचार हो जाते हैं चुकि हमने उस भय का सामना करने की तयारी नहीं की होता इसलिए सत्य से भागे नहीं उसे छिपाए भी नहीं उसे स्विकार करें भविश्य की बड़ी विपत्ती से बच जाएंगे कभी कभी आप सब के जीवन में एक ऐसी विचित्र समस्या अवश्याती है कि शक्तिशाली के समक्ष मौन हो जाएंगे कि उस शक्तिशाली से विवाद करने से बचने के लिए आप मौन रह जाते हैं मानता हूं ऐसा करने से आप एक विवाद से बच जाते हैं एक संघर्ष से बच जाते हैं परन्तु ऐसा बचाओ एक बड़े संघर्ष को जन दे देता है। कैसे हमारा मौन रहना अंजाने में उसका समर्थन बन जाता है और वो स्वयम को अधिक शक्तिशाली अनुभव करता है और यहां से हमारा दमन प्रारंब हो जाता है। एक के बाद एक हम अन्यायम अंचाहे रूप से समलित होते चले जाते हैं। तो इसका तोड़ क्या है? यह समझने के लिए यह जानना आवश्यक है कि ऐसी कौन सी बात है जो आपको विरोध करने से रोकती है। यह सामने वाले की शक्ती नहीं जो आपको रोकती है। यह आपके भीतर छिपा भय है जो आपको रोकता है। हाँ, कभी-कभी भय आपकी सुरक्षा अवश्यक कर सकता है। परन्तु साथ-साथ यह भी जानना अवश्यक है कि यह भय ही है जो आपको मौन भी रखता है। इसलिए अपने मन से भय को निकाले। और खुलकर अनीती का अन्याय का विरोध कीजिए। और फिर देखिएगा। आपका मन कितना मुक्त, कितना हलका अनुभब करेगा। कितना है।